Welcome to SHIV classes. इस वीडियो में डिस्कस करेंगे multi dimensional concept of poverty. देखो भाई, क्वेश्चन इस तरीके से आया हुआ, आपसे पूछा गया है कि पॉवर्टी क्या है, उसके मेजर्स क्या है और MULTIDIMENSIONAL POVERTY क्या है। ठीक है, तो आपको ये दो चीज़ उसमें पूछी गई है। ट्वेंटी मार्क्स का ये आपका क्वेश्चन आया हुआ है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये भी आपका। देखो भाई, पॉवर्टी के बारे में मैंने आपको और उसके मेजर्स के बारे में MEC 004 में वीडियो अपलोड कर रखी है। ठीक है, तो आप वहाँ से उसको कवर कर लेना क्वेश्चन को, कौन सा MEC 004 economic growth and development वाला जो आपका सब्जेक्ट है फर्स्ट ईयर का जो है, ठीक है, वहाँ से उसको कवर कर लेना। वीडियो मैंने अपलोड कर रखी है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लेना। तो आधा क्वेश्चन वहाँ से कवर हो जाएगा और आधा यहाँ से कवर हो जाएगा, ट्वेंटी मार्क्स आपके पूरे कवर हो जाएंगे। चलिए देखते हैं मल्टी डायमेंशनल कंसेप्ट है क्या पॉवर्टी का। Poverty is often defined by one dimensional measure such as income, such as income. ठीक है, तो हम पॉवर्टी को किससे डिफाइन करते हैं कि एक लेके चलते हैं क्या इनकम, कि भाई जिसकी इनकम ज़्यादा होगी वो पॉवर्टी लाइन से अबव होगा। ठीक है, जिसकी इनकम कम है तो उसका वो क्या माना जाएगा, गरीब माना जाएगा, पॉवर्टी लाइन से नीचे है तो। But no one indicator alone can capture the multiple aspect of that constitute poverty. हम खाली एक इंडिकेटर को नहीं मान सकते कि ये पॉवर्टी का कारण है। Multi dimension poverty is made up of several factor. अब जो मल्टी डायम मतलब पॉवर्टी क्या है, वो मल्टी डायमेंशनल है, एक डायमेंशन नहीं है पॉवर्टी को प्रूव करने के लिए। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिससे हम एक पर्सन को क्या बोल सकते हैं, गरीब बोल सकते हैं। ठीक है, जैसे poor health, lack of education. ठीक है, भाई उसकी उसका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, तो इसका मतलब क्या है कि अगर उसको स्वास्थ्य ठीक नहीं है, वो डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहा है, तो इसका मतलब क्या है कि वो पुअर है। ठीक है, लैक ऑफ एजुकेशन, शिक्षा की कमी है कि वो अपने आप को या अपने बच्चों को शिक्षित नहीं कर पाया। Inadequate living standard, living standard अच्छा नहीं है। लैक ऑफ इनकम, इनकम की कमी तो है ही। Disempowerment, poor quality of work, ठीक है, एंड थ्रेट फ्रॉम वायलेंस, तो डर है हिंसा वगैरह से, ठीक है, और पुअर क्वालिटी का मतलब ग-, का काम कर रहे हैं वो लोग। तो ये सब किसके एस्पेक्ट हैं, मल्टी डायमेंशन पॉवर्टी के हैं कि मल्टी डायमेंशन जो पॉवर्टी है वो इन सब चीज़ों से मिलके बनी है। The Oxford poverty and human development initiative, जिसको ओ पी एच आई बोला जाता है शॉर्ट में, estimate the multi dimension poverty index for different country. तो ओ पी एच आई ने एस्टिमेट किया multi dimension poverty index different countries के लिए, ठीक है, यूजिंग इक्वालिटी वेटेड थ्री, तीन डायमेंशन को लेके चला वो हर कंट्री के लिए, क्या क्या, एजुकेशन, हेल्थ और लिविंग स्टैंडर्ड। ठीक है, क्या क्या, education, health and living standard.
तो तीन डायमेंशन है, ठीक है। क्या मीज़र करने के लिए MULTIDIMENSIONAL POVERTY INDEX क्या क्या है? Education, health and living standard. However, for capturing these three dimension it uses total of 10 indicators. तो इन डायमेंशन को कैप्चर करने के लिए H O P H I ने कितने इंडिकेटर्स लिए इसमें? 10। अब देखते हैं किसमें क्या क्या है indicator. Specially for the education dimension, ये एजुकेशन है, आपको पूरा कंप्लीट लिखना है, मेरे नोट्स से तो मैंने शॉर्ट में लिखा हुआ है, आपको पूरा एजुकेशन लिख के आना है। Education dimension it use two indicator that is year of schooling. तो एजुकेशन में क्या क्या लिया गया? ईयर ऑफ स्कूलिंग कि भाई कितने ईयर उसने स्कूलिंग की है और स्कूल अटेंडेंस और कितना वो स्कूल गया है, ठीक है। For health dimension it uses two indicator, क्या क्या हेल्थ में क्या क्या देखा गया? चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट मीन्स शिशु मृत्यु दर और न्यूट्रिशन, ठीक है, ये दो इंडिकेटर। और लिविंग स्टैंडर्ड में क्या देखा गया है डायमेंशन में? 6 इंडिकेटर्स देखे गए हैं। 6 इंडिकेटर्स में क्या क्या लिविंग स्टैंडर्ड में? एक तो इलेक्ट्रिसिटी, दूसरा आपका ड्रिंकिंग वाटर, तीसरा आपका सैनिटेशन, फ्लोरिंग, कुकिंग फ्यूल और असेट्स। तो ये आपको डायमेंशन अच्छे से आप याद कर लेना। टोटल ये 10 है, ठीक है, तो आप ये देख लेना, नोट कर लेना। The head count ratio can also be use to measure multi dimension poverty. Poverty का भी मीजर है हेड काउंट रेशियो और MULTIDIMENSIONAL POVERTY का भी है। हेड काउंट रेशियो क्या है? क्यू बाय एन। क्यू का मतलब क्या है? मल्टी डायमेंशनल जो पुअर है, ठीक है, उसके नंबर, और नीचे क्या आएगा डिनोमिनेटर में? टोटल पॉपुलेशन, ठीक है। फिर है आपका द इंटेंसिटी ऑफ पॉवर्टी, कितनी गहर मतलब गहनता है पॉवर्टी में, ठीक है, तो वो किससे नापी जाती है? A equal to sigma Q, ठीक है, क्यू पावर में ऐसे है, sigma Q one C divided by Q. अब क्या है इसमें, सी क्या है? Total weighted deprivation experienced by poor, कि कितनी हानि जो है एक पुअर उठा रहा है, ठीक है, किसी भी चीज़ को लेके, चाहे वो पुअर सैनिटेशन हो। The M P I is product of head count ratio and intensity of poverty. तो जो MULTIDIMENSIONAL POVERTY INDEX है वो किसका प्रोडक्ट है? हेड काउंट रेशियो और इंटेंसिटी ऑफ पॉवर्टी का, ठीक है। हेड काउंट रेशियो एच से डिनोट होता है और इंटेंसिटी ऑफ पॉवर्टी ए से, दोनों का ही फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया है। डिक्रीज इन एम पी आई, ठीक है, ये डिक्रीज है, पूरा स्पेलिंग लिख लेना आप, मैंने शॉर्ट में लिखा हुआ है। In M P I may be observe due to reduction in the percentage of people identified as poor. तो भाई MULTIDIMENSIONAL POVERTY INDEX की कैसे डिक्रीज होगा, उसमें रिडक्शन आ रहा है कि भाई जैसे जैसे जो हाउस होल्ड हैं, जो पुअर का जो परसेंटेज है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है, और किसमें कम आ रही है, जो इंटेंसिटी है पॉवर्टी की, ठीक है। इंक्रीज कब होगा, जब दोनों क्या होंगे, इंक्रीज होंगे। ये तो सिंपल सा था। आई होप अब आपको MULTIDIMENSIONAL POVERTY का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा। पॉवर्टी आप MEC104 की प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लेना, उसके मेजर्स भी वहीं से हैं, ठीक है। 20 मार्क्स का ये आपका क्वेश्चन आया हुआ है। आई होप अब ये आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share it and subscribe my channel. Thank you.